हेलो गाईस कैसे हैं आप लोग आप सभी का स्वागत है हमारे यूटीब चैनल में गाईस आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि UPI PIN क्या होता है जिया दोस्तों तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों UPI PIN को जानने से पहले हम सबसे पहले जानते हैं कि UPI क्या होता है तो दोस्तों UPI की फुल फॉर्म होती है Unified Payment Interface या दोस्तों ये एक ऐसा तरीका है जिसे यूज करके आप कभी भी अपने bank account से कुछ भी amount भेज सकते हैं आपने friends को, relatives को या कि आपको कोई taxi का bill पे करना है या light का bill पे करना है तो आप UPI की फुल कर सकते हैं और ये दोस्तों ये एक instant transfer होगा इसमें जादा delay नहीं होता है आपके bank account से दूसरे bank account में तो ये बहुत ही अच्छा method है दोस्तों अब सवाल आता है कि UPI को किसने बनाया है और इसके पीछे कौन है तो दोस्तों इसको बनाया है National Payment Corporation of India ने जिसको regulate करती है Reserve Bank of India और जो की ATM भी बहुत सारे manage करती है तो दोस्तों ये एक बहुत ही अच्छा medium इनों ने बनाया है जिसके थुरूँ आप easily transfer कर सकते हैं पैसों का लेंदेन आप असानी से कर सकते हैं दोस्तों ये तो हमने जान ले कि UPI क्या है और अब हम जानते हैं कि UPI PIN क्या होता है तो दोस्तों UPI PIN एक secret code होता है 4 to 6 digit का होता है जिसे आप create कर सकते हैं आप प्ले स्टोर से UPI app कोई सी भी आप UPI app डाउनलोड करेंगे जैसे आप उसमें अपना bank account को link करेंगे तो आपको एक pin generate करना पड़ेगा ये pin बहुत ही ज़रूरी होता है क्योंकि बिना इस pin के आप कोई भी transfer नहीं कर पाएंगे तो दोस्तो इस pin का इस्तमाल करके आप पैसा भेजने के लिए भी कर सकते हैं और साथ ही में अपने जो भी आपका account balance है उसको check करने के लिए भी आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं वो भी बड़ी आसानी से आप सभी को इस pin की जरूरत पड़ेगी कोई भी transaction को authorize करने के लिए जो की काफी अच्छी बात है और काफी secure भी बना देता है इसलिए आपको इस pin बहुत ही सोथ समझ कर रखना पड़ता है तो दोस्तो आज की वीडियो में मैंने आपको बताए कि UPI और UPI pin क्या होता है तो उस टॉपिक पर वीडियो बनाने की पोरी कोशिच करूँगा तो दोस्तो अब मिलता हूँ मैं आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाए